bihar में 3 पुल गिर गया सर, और इसी महीना में।
देखिए, पुल नहीं गिरा है, यह छत जिसके नीचे आप बैठे हुए हैं विधानसभा के सभी माननीय सदस्यों के लिए जो एमएलए फ्लैट बनाया है, उसका भी बरसात के दिनों में रेसाता है।
हाँ, एमएलए फ्लैट।
मुकेश रोशन जी बगल में हमारे विधायक है, उनका छत चटक कर गिरा था, तो फिर उसका रिपेयरिंग एक साल भी नहीं हुआ है।
हाँ
बुझा रहा है जो ये अंग्रेज के ज़माना में जो बना हुआ था विधानसभा वो नया है, और अभी जो बना है वो बुझाता है पुराना है।
हाँ हाँ जी। आखिर पुल क्यों गिर जाता है, कहाँ भ्रष्टाचारी होती है?
प्राकलन के हिसाब से कार्य नहीं कराया जाता है और जिनको ठेका दिया जा रहा है उससे रिश्वत की मांग पहले ही रिश्वत ले लिया जाता है।
हाँ
पदाधिकारी जो घूस लेते हैं, पैसा लेते हैं, रिश्वत लेते हैं, उस पर अनदेखी करेंगे ना, इसलिए प्राकलन के हिसाब से नहीं काम हुआ है, गुणवत्तापूर्ण काम नहीं हुआ, इसलिए पुल धंस रहा है।
जी। सिक्किम में 84% आरक्षण है बहुजन समाज को और राजस्थान में 64%। उसी के आधार पर bihar में भी आरक्षण बढ़ाया गया था, लेकिन वहाँ का कानून ठीक है, bihar का कानून खराब है।
नहीं, आपको तो मैं पहले भी कह दिया, राज्य सरकार मजबूती से अपना पक्ष नहीं रखा है, इसलिए यहाँ का आरक्षण का सीमा जो है से घटा दिया गया है।
हाँ, nitish kumar चुप क्यों है सर?
nitish kumar जी भारतीय जनता पार्टी के सहपाठी है और माननीय मुख्यमंत्री जी का जो सोच है अभी वो हसप्रद है, यादाश्त भूल रहे हैं या कहीं कहना कुछ है, कहते कुछ है, तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी और आप खास करके पदाधिकारियों के इर्द गिर्द में रहेगा।
जी। हम्म। हाँ हाँ हाँ
bihar sarkar भी कई अधिकारी चला रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है धीरे धीरे जो वंचित समाज के लोग है, जो आरक्षण है, उसको आरक्षण के ख़त्म करने का पहले से भी सोची साजिश है।
हाँ हाँ। tejashwi yadav या फिर कर लें nitish kumar के साथ जब सरकार थी bihar में, और जो बहुजन समाज का आरक्षण था वो 49%, उसको बढ़ा करके 65% कर दिया गया था। लेकिन चुनाव जैसे ही समाप्त हुआ और patna हाईकोर्ट के द्वारा एक आदेश लाया गया और इस आरक्षण को गैर संवैधानिक बताकर रद्द कर दिया गया। हमारे साथ इस वक्त बात करने के लिए आरजेडी के विधायक mukesh yadav हैं, सर से जानकारी लेंगे। सर, कैसे देख रहे हैं कि
देखिए, पहले ही महागठबंधन के हम लोग के नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी और महागठबंधन के शीर्ष नेतृत्व सभी लोग कह रहे थे, और चुनाव में जो भारतीय जनता पार्टी की सरकार आएगी तो आरक्षण का जो सीमा है उसको घटा दिया जाएगा, आरक्षण समाप्त कर दिया जाएगा।
जी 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 हाँ
वो देखने को मिल रहा है। कभी भी भारतीय जनता पार्टी और एनडीए के लोग नहीं चाहती है जो गरीब तबके के लोग हैं, जो वंचित समाज के लोग हैं, उनको आरक्षण मिले।
हाँ जी। तो आखिर चुनाव जब बहस हो चुकी थी 11 मई को, और उसका जो प्रकरण है वो चुनाव के बाद क्यों दिखाया गया?
नहीं तो पहले ही हो जाता, सोची समझी साजिश थी, लेकिन चुनाव था इसलिए चुनाव रोका गया उस समय।
हाँ हाँ
bihar sarkar इसके लिए सबसे बड़ी जिम्मेवार bihar sarkar है, क्योंकि bihar sarkar ने अपना पक्ष मजबूती से कोर्ट में नहीं रखा, इसलिए आज नौबत आई है।
हाँ हाँ। nitish kumar चुप क्यों है सर?
nitish kumar जी भारतीय जनता पार्टी के सहपाठी है और माननीय मुख्यमंत्री जी का जो सोच है अभी वो हर्षप्रद है।
जी। हाँ हाँ हाँ
मतलब वो कहीं देखते हैं, कहीं कहीं उनके बातों में यादाश्त भूल रहे हैं या कहीं कहना कुछ है, कहते कुछ है।
हाँ हाँ हाँ
तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी और आप खास करके पदाधिकारियों के इर्द गिर्द में रहेगा। bihar sarkar भी कई अधिकारी चला रहे हैं और भारतीय जनता पार्टी का एजेंडा है धीरे धीरे जो वंचित समाज के लोगों का है, जो आरक्षण है, उसको आरक्षण के ख़त्म करने का पहले से भी सोची साजिश है।
हाँ हाँ जी।
लेकिन हम लोग महागठबंधन के साथ ही चुप बैठने वाले नहीं हैं। हम लोग सड़क से लेकर सदन तक विरोध करेंगे और जो वंचित समाज के लोगों को आरक्षण का लाभ मिल रहा है वो मिलता रहे, इसके लिए हम लोग निरंतर लड़ाई लड़ते रहेंगे।
हाँ।
हम अपने नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी के नेतृत्व में।
tejashwi yadav ने कहा है कि हम सुप्रीम कोर्ट जाएंगे, nitish kumar जाएं चाहे नहीं।
एकदम एकदम हमारे नेता उस समय भी विधानसभा में आरक्षण का जब दायरा बढ़ा और जातिगत जनगणना कराने की मांग हमारे नेता आदरणीय तेजस्वी प्रसाद यादव जी के कहने के अनुसार उनके ही अथक प्रयास से जातिगत जनगणना कराई गई, जिसमें किन किन जाति की संख्या है कितनी है उसका आंकड़ा आया और वैसे समाज जो वंचित समाज है उन लोगों के आज उस समय अनदेखी हो रही थी, वैसे समाज को भी निखार आया है।
जी। हम्म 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 हम्म
वैसे समाज को भी जो वंचित समाज है उनको आरक्षण का लाभ हमारे नेता चाहे राजनीतिक हो या नौकरी में हो देने की बात कही थी और कर रहे हैं।
हम्म हम्म। सिक्किम में 84% आरक्षण है बहुजन समाज को और राजस्थान में 64%। उसी के आधार पर bihar में भी आरक्षण बढ़ाया गया था, लेकिन कानून वहाँ का कानून ठीक है, bihar का कानून खराब है।
नहीं, आपको तो मैं पहले भी कह दिया, राज्य सरकार मजबूती से अपना पक्ष नहीं रखा है, इसलिए यहाँ के आरक्षण का सीमा जो है से घटा दिया गया है।
हाँ जी।
अगर सरकार मजबूती से पक्ष रखी रहती या अभी उच्च न्यायालय के हाई कोर्ट के अगेंस्ट में हम लोग सर्वोच्च न्यायालय में जाना चाहिए, अभी नहीं गए हैं।
हाँ जी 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 जी। bihar में 3 पुल गिर गया सर, और इसी महीना में।
देखिए, आप पुल की बात जब कहें हैं तो अराजकता की स्थिति पूरे bihar में, अफसरशाही की स्थिति पूरे bihar में है और जो अधिकारी है पैसा के बंदरबांट किया जा रहा है, पूरी तरह पैसा का बंदरबांट किया जा रहा है।
हाँ जी। हाँ। हम्म।
वह पुल नहीं गिरा है, यह छत जिसके नीचे आप बैठे हुए हैं विधानसभा के सभी माननीय सदस्यों के लिए जो MLA flat बनाया है, उसका भी बरसात के दिनों में रिसाता है।
हाँ। एमएलए फ्लैट,
अभी साल भर नहीं हुआ लेकिन वह
मतलब पानी टपकता है।
पानी रिसना शुरू कर दिया गया है।
जी।
कई मुकेश रोशन जी बगल में हमारे विधायक है, उनका छत चटक कर गिरा था तो फिर उसका रिपेयरिंग एक साल भी नहीं हुआ है।
हाँ।
और जब यहाँ पर सभी लोग के नज़र में है, आप विधानसभा का नया जो स्थानांतरित भवन बना है उसमें जाकर देखिए उसका क्या हाल है।
हाँ। हम्म।
जो पहले जो भवन था सो अभी जो नया भवन बना है उसका हाल बेहाल है।
जी जी।
बुझा रहा है जो ये अंग्रेज के ज़माना में जो बना हुआ था विधानसभा वो नया है, और अभी जो बना है वो बुझाता है पुराना है।
हाँ हाँ। जी।
तो कहीं ना कहीं काम की गुणवत्ता सभी जगह के, खास करके इंजीनियरिंग विभाग के लोग जो है, और इसमें सरकार की मिली भगत से पैसा का बंदरबांट किया जा रहा है।
हाँ। हम्म। आप एक जनप्रतिनिधि हैं सर और विधायक भी हैं सीतामढ़ी से सर, तो कैसे देख रहे हैं आखिर पुल क्यों गिर जाता है, कहाँ भ्रष्टाचारी होती है?
प्राकलन के हिसाब से कार्य नहीं कराया जाता है और जिनको ठेका दिया जा रहा है उससे रिश्वत की मांग पहले ही रिश्वत ले लिया जाता है।
हाँ। जी जी।
ठेकेदार के द्वारा 10% 20% पहले ले लिया जाता है। पहले जब ले लेगा तो ठेकेदार भी गुणवत्ता में कमी करेगा और काम प्राकलन के हिसाब से नहीं करता है, उस पर अनदेखी पदाधिकारी जो घूस लेते हैं, पैसा लेते हैं, रिश्वत लेते हैं, उस पर अनदेखी करेंगे ना।
हम्म।
इसलिए प्राकलन के हिसाब से नहीं काम हुआ है, गुणवत्तापूर्ण काम नहीं हुआ, इसलिए पुल धंस रहा है।
जी
उसकी जांच होनी चाहिए, वैसे अधिकारी के खिलाफ में बर्खास्त होनी चाहिए।
जी जी जी।
अगर सरकार ठीक है, सरकार अगर ठीक है, मुख्यमंत्री जी अगर ठीक है तो उस पर जांच करें, जांच करके दोषी पदाधिकारी को बर्खास्त करना चाहिए।
हाँ। हम्म
कई सड़क हम लोग के क्षेत्र में भी टूट जाती है, सड़क टूटी फूटी जाती है। कई सड़क RWD से पथ निर्माण के भी सड़क है, जो एक ही सड़क का पथ RO से RO स्थानांतरित कर दिया पथ निर्माण के, और पथ निर्माण भी टेंडर कर रहा है, फिर उसी सड़क को RWD tender कर रहा है।
हम्म हम्म।
मतलब एक ही सड़क पर दोनों विभाग से पैसा की निकासी हो रही है। मैंने कई बार सदन में भी कहा, प्रधान सचिव को लिख के दिया, लेकिन आज तक उस पर कार्रवाई नहीं हुई।
जी।
इसलिए पूरी तरह सरकार के अधिकारी है और सरकार से निपापोती होती है, भ्रष्टाचार का बंदरबांट होता है, सब अपने अपने हिसाब से उसकी कुड़िया लगा कर पैसा मारता है।
चरण सीमा पर। एक हम अंतिम सवाल कर लेते हैं सर, जो आदेश आया है हाई कोर्ट के, क्या इसमें भाजपा की संलिप्तता लग रहा है आपको?
पूरी तरह NDA गठबंधन के लोगों की संलिप्तता है और उन्हीं के दबाव में मुख्यमंत्री जी भी चुप्पी साधे हुए हैं।
हाँ। शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। तो ये थे मुकेश यादव, आरजेडी से विधायक हैं, और इनका साफ कहना है कि जिस तरीके से आरक्षण रद्द किया गया है patna हाईकोर्ट के द्वारा, ये सीधा भाजपा की संलिप्तता है और ये पहले से प्री प्लानिंग था। और हम सवाल किए कि bihar में 3 पुल लगातार इस मंथ में गिर चुका है, तो इन पे भी उन्होंने तर्क और वितर्क जवाब दिया है कि जिस तरीके से जो भ्रष्टाचार है वो चरम सीमा पे है और कहाँ से कहाँ पैसा बंटता है, कहाँ से बंदरवाट होता है, सारा मामला की जानकारी मुकेश यादव ने दे दिया है। बहरहाल हमारी बातचीत में आपकी क्या राय है, नीचे कमेंट ऑप्शन दें, फेसबुक पर देख रहे हैं वीडियो को शेयर कर लें, यूट्यूब पर देख रहे हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद।